India India
India India Hyderabad Hyderabad.
Hyderabad Hyderabad. Let's see in Olympia.
इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ओलंपिया में मालूम होता है।
गेम अभी बाकी है, अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त।
हाँ।
Welcome back to bodybuilding TV guys, एक बार फिर से आपका स्वागत है bodybuilding tv पे। बात करेंगे कि क्या सच में चीटिंग हुई है इमरान imran के खान के साथ या फिर bhuwan को जो जिताया गया डिसीजन सही था। दोस्तों इसके बारे में जान पाना मतलब अभी आप उनसे कंपैरिजन कर सकते हैं। जजेस का जो डिसीजन होता है वो अंतिम डिसीजन होता है और वही सबसे ग्रेट डिसीजन होता है। उसको कोई भी आ, क्या कहते हैं उसको चैलेंज करे या फिर बुरा माने, इसका इससे कुछ फ़ायदा है नहीं। और यहाँ बस यहाँ बस हम देखेंगे कि क्या सच में कोई बॉडी पार्ट्स अच्छे थे, कोई बॉडी पार्ट्स लैक कर रहे थे, उसके बारे में बात करेंगे। bhuwan ने लिस्ट दिखाई Instagram पे, जो जजेस ने उनको मार्क दिया था, मतलब जो प्ले पॉइंट्स दिए जजेस ने उनको लगभग परफेक्ट तीन नंबर दिए प्रे जजिंग में भी और फाइनल में भी, मतलब टोटल में तीन मार्क्स मिले bhuwan chauhan को और imran khan को मिले दोस्तों सिक्स मार्क्स, मतलब तीन मार्क का डिफरेंस है लगभग। और तीन मार्क का डिफरेंस काफ़ी बड़ा होता है। आपने देखा sunit jadhav और वो जो दूसरे एथलीट थे जो जीते pro show, उनके बीच में एक ही मार्क का फ़र्क था, यहाँ तीन मार्क का डिफरेंस है। तो माहौल थोड़ा सा गर्मा तो है इस वजह से, बट imran khan काफ़ी अच्छे लग रहे थे, काफ़ी तगड़े लग रहे थे। थोड़े चीज़ों की वजह से जजेस ने उनको तीन मार्क कम दिए और देखते हैं कि क्या सच में उनके बॉडी में कुछ कमी थी। और कॉन्फिडेंस तो बहुत ही तगड़ा था उनका और फिजिक भी बहुत तगड़ी थी, बट देखना पड़ेगा आने के थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं हम। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना दोस्तों, और अगर नए चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हर एक बॉडी बिल्डिंग की अपडेट दोस्तों इस चैनल पे आपको मिलेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आखिर तक वीडियो ज़रूर देखना। और कंपैरिजन स्टार्ट करने के पहले बता दूं, बॉडी बिल्डिंग इंसाइडर से लिया गया है ये वीडियो, तो फुल ऑन क्रेडिट जाता है बॉडी बिल्डिंग इनसाइडर को। उनके चैनल पर जाके उनको thank you जरूर कहना, क्योंकि इतनी अच्छी क्वालिटी का वीडियो मिला है, तो इस वजह से कंपैरिजन हम अच्छे से कर सकते हैं। देख सकते हैं आप दोनों ही फ्रंट पोज में खड़े हैं और bhuwan chauhan के जो स्ट्रक्चर है, जो वाइडनेस है उनकी काफ़ी ज़्यादा है। और स्पेशली बताऊँ, अगर bhuwan chauhan को ज़्यादा पॉइंट्स मिले हैं तो स्पेशली उनकी बैक के लिए, जो बैक थी काफ़ी अच्छी वेल डिफाइंड लाइंस आप देख सकते हैं कितनी क्लियर है, जो मसल्स की जो सेपरेशन है वो कितनी ज़्यादा क्लियर है। आप इस बात से समझ सकते हैं कि जो मसल कंप्लीटनेस होती है ना, वो bhuwan chauhan के पास ज़्यादा है। स्पेशली लोअर बॉडी में आप देख सकते हैं कि मांस काफ़ी अच्छा है। वही imran khan की बैक में काफ़ी अच्छा मांस है, स्पेशली जो मिडल बैक है उसमें काफ़ी अच्छा मांस है, बट let's उतने ज़्यादा बड़े नहीं जितने bhuwan chauhan के हैं। और ट्रैप्स भी आप देख सकते हैं bhuwan chauhan के कितने वेल डिफाइन है क्वालिटी। और imran khan ने कुछ ज़्यादा ही डार्क टैन कर रखी है, जिस वजह से उनकी बॉडी की जो प्रोपोर्शन से मतलब जो लाइन से बैक में की वो इतनी ज़्यादा क्लियर नहीं दिखाई दे रही है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि bhuwan chauhan की बैक वाइडर है, उनकी फिजिक वाइडर है, शोल्डर राइट टू राइट से तो लेफ्ट तक जाने वाला शोल्डर जो है वाइड है। आप फ्रंट से देख सकते हैं। यहाँ पे एक बात नोटिस करने वाली है, जो imran khan है उनका जो फ्रंट है वो उसमें मांस काफ़ी अच्छा है, स्पेशली शोल्डर्स में, चेस्ट में मांस तगड़ा है, आर्म्स में भी मांस तगड़ा है। बट जो मेंस फिजिक का जो पहला जो ये होता है, क्या कहते हैं उसको, वेस्ट टू शोल्डर का जो रेशियो होता है वो परफेक्ट होना ज़रूरी है। वहाँ पे bhuwan chauhan पॉइंट जीतते हैं। और उसमें बड़ी बात, जो bhuwan chauhan पोजिंग करते हैं तो फ्रंट बॉडी जब पोज करते हैं तो सामने खड़े होते हैं, ऐसा मतलब सीधा सामने फ्रंट होती है बॉडी, ना कि थोड़ा सा एक, एक साइड घुमा हुआ। और वही आप देख सकते हैं इमरान जो है एक साइड थोड़ा सा अपने बॉडी को घुमा रखते हैं, राइट, राइट जो हैंड है उनका वो थोड़ा पीछे की ओर होगा और जो लेफ्ट का हैंड है जो उन्होंने कमर के ऊपर रखा है वो थोड़ा सामने होता है, बॉडी थोड़ी एक तरफ घूमी हुई होती है, उस वजह से पूरी बॉडी नहीं दिखाई देती है। और ज़्यादातर ओलंपिया के जजेस, ओलंपिया के जो एथलीट्स होते हैं वो इसी तरह से फ्रंट में रहते हैं बॉडी, ना कि एक तरह से घुमा, थोड़ी सी घूमी हुई बॉडी। और शायद इसी वजह से पोजिंग में उनके पॉइंट्स कटे होंगे, स्पेशली बैक में उनके पॉइंट्स कटे, कटे होंगे। और डार्क टैन की वजह से उतने अच्छे मसल्स उनके दिखाई नहीं दिए। फ्रंट से इमरान काफ़ी अच्छे हैं और शायद बीट भी कर रहे होंगे भुवन को, बट बैक में भुवन काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और बैक में ही गेम जीतने की क्वालिटी होती है, मतलब बैक से ही ज़्यादातर एथलीट गेम जीतते हैं। फ्रंट में भी भुवन काफ़ी अच्छे हैं, पूरी तरह से टक्कर दे रहे हैं, स्पेशली पोजिंग की, पोजिंग करने के अपने स्टाइल की वजह से उनको ज़्यादातर पॉइंट्स मिल रहे हैं। और ज़्यादा पॉइंट्स मिलने से मतलब ये नहीं कि ज़्यादा पॉइंट्स मिलने से जीतता है कोई, वो मतलब जजेस उल्टे तरह से पॉइंट देते हैं, जो सबसे अच्छा एथलीट होगा सबसे कम पॉइंट लेगा, इसलिए bhuwan chauhan को सिर्फ तीन पॉइंट्स मिले। और जो सेकंड आए इमरान, उनको सिक्स पॉइंट्स वहाँ दिखाई दे रहा है चार्ट पे। तो इस हिसाब से भुवन जीतते हैं अपने बैक की वजह से, अपनी अच्छी पोजिंग की वजह से, अच्छी फिजिक की वजह से, ब्रॉड स्ट्रक्चर की वजह से और छोटी वेस्ट की वजह से, और जो सीधा खड़े रह के फ्रंट में खड़े रह के अपनी बॉडी, बॉडी को डिस्प्ले करना और एक बड़ा अच्छा कॉन्फिडेंस दिखाना, उस तरह से अभी तीन बार मिस्टर ओलंपिया में जाने के, जाने वाले एथलीट को उतनी तो एक्सपीरियंस है, उतनी तो क्या बोलते कैपेबिलिटी है, इसी वजह से जजेस ने उनको जिताया। तो इसमें कुछ गलत डिसीजन मेरे हिसाब से तो नहीं था। और बेसिकली जजेस ने जो डिसीजन दिया वही आखिर होता है। तो दोस्तों इसमें कुछ गलत नहीं है। और उन्होंने कहा है इमरान ने कि मिस्टर ओलंपिया में देखेंगे तो ज़रूर उनका, और बहुत बार वो एक दूसरे के सामने आने वाले हैं, कंपटीशन लड़ने वाले हैं। कभी इमरान जीतेंगे, कभी भुवन जीतेंगे, वो कह नहीं सकते, कोई भी जीत सकता था इन दोनों में से। पर यह ब्रॉड स्ट्रक्चर की वजह से, वेल डिफाइंड बैक की वजह से, अच्छी पोजिंग की वजह से भुवन को जिताया गया है। आपको क्या लगता है क्या चीटिंग थी, क्या FAIR Decision है? आप कमेंट बॉक्स में आपके थॉट ज़रूर लिख के बताइए। इसके ऊपर बात करते जाओ तो दस बीस मिनट का वीडियो बन जाएगा और बात खत्म ही नहीं होगी, क्योंकि इतना अच्छा कंपटीशन था, इतना ज़बरदस्त इनकी दोनों की टक्कर थी, इतनी अच्छी फिजिक थी। सो अभी इसी इसी नोट पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.